धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. आप सब लोग जानते हैं कि सेना के जवानों के हाथों नागालैंड में एक बड़ा नरसंहार हो गया। आतंकवादियों के चक्कर में उन्होंने आम शहरियों को मौत के घाट उतार दिया। अभी तक की मौतों के आंकड़े के हिसाब से चौदह लोग मारे जा चुके हैं। सेना का एक जवान भी इस पूरे मामले में मारा जा चुका है। हंगामा दिल्ली ही नहीं पूरी दुनिया के अंदर बचा हुआ इंटरनेशनल मीडिया इस खबर पर पूरी तरह फोकस बनाए हुए है। लेकिन अब इस घटनाक्रम के बाद एक सबसे बड़ी चीज, एक सबसे बड़ा जो मुद्दा उभर के आया है वो आया है A F S P A को खत्म करने का मुद्दा। इस मुद्दे को पहले किसने उठाया और फिर उसके बाद ये मुद्दा बढ़ते बढ़ते अब आम लोगों तक कैसे पहुंच गया है और ऐलान कर दिया गया है कि नौ दिसंबर को पूरे नॉर्थ ईस्ट में, यानी कि पूर्वोत्तर के जितने भी राज्य हैं वहां पे बंद रखा जाएगा, प्रोटेस्ट किया जाएगा। तो क्या है ये A F S P A, ये भी आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे और कैसे कैसे ये सिलसिला आगे बढ़ रहा है ये भी आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि विपक्षी पार्टियां इस पूरे मामले में क्या कर रही है और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग इस मामले में क्या एक्टिव हो गया या हमेशा की तरह सो रहा है, और अगर एक्टिव हुआ है तो किस तरीके से एक्टिव हुआ है वो भी आपके सामने रखने जा रहा हूं। चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। देखिए, घटनाक्रम के बारे में बताने की तो जरूरत है नहीं। कल पार्लियामेंट में खड़े होकर देश के गृहमंत्री Amit Shah ने बता दिया कि भैया पहले शनिवार को आतंकवादी समझकर सेना के जवानों ने एक वाहन को रोकने की कोशिश की, वो नहीं रुका, फिर उन्होंने गोलियां चला दी, फिर उसमें कई लोग मारे गए, फिर आसपास भीड़ इकट्ठी हो गई, उसने सेना के जवानों को घेर लिया, सेना के जवानों ने फिर गोली चला दी, फिर कई लोग मारे गए। फिर इसके बाद रविवार को सीआरपीएफ के कैंप पर एक भीड़ ने हमला कर दिया, उसमें भी गोलीबारी हुई तो एक शहरी मारा गया। कुल मिलाकर चौदह लोग मारे जा चुके हैं, एक सेना का जवान भी मारा जा चुका है। यह घटनाक्रम सरकार की तरफ से बताया जा रहा है। जमीनी सतह पर क्या रिपोर्ट्स हैं अभी कुछ क्लियर तरीके से चीजें निकलकर सामने नहीं आ रही है, क्योंकि वहां पे इंटरनेट और एसएमएस तमाम आ, जो है सुविधाएं होती हैं जो वो बंद कर रखी है। लेकिन मुद्दा अब बनने लगा है A F S P A। तो सबसे पहले आपको ये जान लेना चाहिए A F S P A होता क्या है। Armed forces special power act उन्नीस सौ अट्ठावन में ये बनाया गया था और नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में इसे लागू किया गया। इसके तहत जो आर्म फोर्सेज हैं उनके पास कुछ ज़्यादा इख्तियार होते हैं और वो कहीं भी कुछ भी कर सकते हैं, और वो कहीं भी कुछ भी करने के चक्कर में ये घटना सामने आ गई। हालांकि कोई पहली बार घटना ऐसी सामने नहीं है, उससे पहले भी लगातार ऐसी कई घटनाएं सामने आ चुकी हैं और जब भी ऐसी घटनाएं सामने आती हैं तभी A F S P A को हटाने की मांग शुरू हो जाती है। लेकिन इस बार ये मांग किसने शुरू की है ये भी आपको जान लेना चाहिए। तो नागालैंड के सीएम है नेफ्रियो, वो पहुंच गए मोन जिले में और उन्होंने घटनास्थल का पहले निरीक्षण किया और उसके बाद मीडिया को बयान देते हुए उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि A F S P A खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि खुद मोदी सरकार मानती है कि वहाँ पे आतंकवाद खत्म हो गया है। जब आतंकवाद खत्म हो गया है तो उसको यहाँ पे लागू रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। उनका यह कहना था कि मेघालय के सीएम जो खुद भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर एक सरकार चला रहे हैं, नागालैंड में भी यहाँ भी दोनों जगह पे, जिनका नाम हमारे पास है कॉनरोड के संगमा, उन्होंने भी AFSPA को हटाने की मांग कर दी। उन्होंने कहा इस कानून को अब वापस ले लेना चाहिए और इस कानून के चलते यहाँ तनाव पैदा हो रहा है। उनके सुर में सुर कांग्रेस के जो विधायक हैं मेघालय से, उन्होंने भी मिलाया और उन्होंने कहा इस पूरे मामले को लेकर एक all meeting, all party meeting यानी कि सर्वदलीय मीटिंग बुलानी चाहिए। उनका नाम हमारे पास है आमपरिण लिंगदोह, उन्होंने भी इस बात में मुख्यमंत्री के सुर में सुर मिलाया। इसके अलावा असदुद्दीन ओवैसी ने पार्लियामेंट में इस मामले को उठाया और कहा कि ये भारत के लिए काला दिन है जो वहाँ पे हुआ है और क्या सरकार ऐसे जो लोग हैं उनको सज़ा दिलाने का कोई काम करेगी जिन्होंने आम शहरियों को कत्ल कर दिया है। और अब इस काले कानून को AFSPA को रद्द कर देना चाहिए, ख़त्म कर देना चाहिए। ये तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं, लेकिन ये तो राजनीतिक प्रतिक्रियाएं हैं। इसके अलावा आम शहरी क्या कह रहे हैं वो भी देख लीजिए। लगातार विरोध बढ़ता जा रहा है AFSPA का। कैसे कैसे चीज़ें उभर के सामने आ रही हैं वो थोड़ा सा देख लीजिए। मोन जिले का एक इलाका है जिसको तिरजीत कह सकते हैं, वहाँ एक गांव है ये, वहाँ पे कैंडल मार्च निकाला गया और AFSPA को वापस लेने की मांग की गई। ये आम शहरी इकट्ठे हो रहे हैं जब से ये घटना हुई है। इसके अलावा दिल्ली में जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने नागालैंड हाउस पर प्रोटेस्ट किया, नारेबाजी की, कैंडल मार्च निकाला और AFSPA को वापस लेने की मांग की। इसके अलावा और अगर बात करें तो नॉर्थ ईस्ट स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो NESO, उसने 9 दिसंबर को पूरे नॉर्थ ईस्ट में ज़बरदस्त धरना प्रदर्शन करने का ऐलान किया है और उसकी उसने तैयार कर दी है। तो नॉर्थ ईस्ट को आप ऐसे समझ सकते हैं कि असम भी जो है उसमें शामिल है, त्रिपुरा भी उसमें शामिल है, अरुणाचल प्रदेश भी उसमें शामिल है, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड और मणिपुर भी उसमें शामिल है। तो ये तमाम जगह पर ये प्रोटेस्ट 9 दिसंबर को किया जाएगा। लगता है जैसे मोदी सरकार को कृषि कानून वापस लेने पड़े हैं, जैसे उत्तराखंड के अंदर उसने चार धाम देवस्थानम प्रबंधन बोर्ड कानून को वापस ले लिया है, वैसे ही अब क्या AFSPA को भी वापस लेना पड़ेगा, क्योंकि हालात जो है वो लगातार ख़राब होते जा रहे हैं। जैसे ये खबर हमारे पास मोन ज़िले से आई है, कोन्याक संघ जो यहाँ की जाति है उसका एक संघ ये बना हुआ है और यहाँ नगर पालिका, नगर निगम जो भी कुछ है, लोकल बॉडी है, वहाँ पे उनका कब्जा है, वो सत्ता वहाँ पे चलाते हैं। उन्होंने भी बाकायदा एक प्रस्ताव पास किया है जिसमें उन्होंने 5 मांगे उठाई हैं। पहली मांग उनकी यही है कि AFSPA को वापस लिया जाए। उसके बाद उन्होंने कहा कहा है कि जो SIT बनाई गई है उसमें 2 लोग नागालैंड के होने चाहिए, ये नहीं कि दिल्ली से लोगों को भेज दिया और वो जाके वहाँ पे जांच कर रहे हैं। उसमें 2 लोग स्थानीय लेवल पे नागालैंड के होने चाहिए। इसके अलावा जो लोग दोषी हैं उनके खिलाफ ठोस कार्रवाई की जानी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो एसआईटी की रिपोर्ट है वो 30 दिन में पब्लिक कर देनी चाहिए, इन्हीं के बस रिपोर्ट आगे रखी रहे। ये इन्होंने चार पांच मांगे इस पूरे मामले में आ, की है और कानून को वापस लेने की बात इन्होंने भी उठाई है। यानी कि मुद्दा गरमाता जा रहा है कि अब एएफएसपीए को वापस लिया जाए। क्या कर रही हैं राजनीतिक पार्टियां, वो थोड़ा सा देख लीजिए। देखिए, राजनीतिक पार्टियों की बात करें तो सबसे पहले जिक्र कर लेते हैं कांग्रेस का। कांग्रेस के नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी, उन्होंने Amit Shah के बयान को सिरे से खारिज कर दिया। उन्होंने कहा Amit Shah ने जो बयान दिया, जो उसमें कहानी बताई, उस कहानी से अलग कहानी निकल के नागालैंड की घटना की आ रही है, इसलिए उनके बयान के कोई मायने नहीं है। सिरे से उनके बयान को उन्होंने खारिज कर दिया एक लाइन के अंदर, ये उनका कहना था। इसके अलावा उन्होंने इस पूरे मामले में कहा है कि ये कोई पहली घटना नहीं है। तेरह नवंबर को भी ऐसी घटना मणिपुर में हो चुकी है, जिसमें एक कर्नल थे विप्लव त्रिपाठी, उनकी पत्नी मारी गई थी, बेटा मारा गया था, उसके अलावा कई जवान उस पूरे हमले में मारे गए थे। तो लगातार ये जो है नॉर्थ ईस्ट का मामला सुलग रहा है, ये कह रहे हैं अधीर रंजन चौधरी। इसके अलावा अगर बात करें तो हमारे पास एक बहुत ही दिलचस्प प्रतिक्रिया है, वो है कीर्ति आज़ाद की। कीर्ति आज़ाद को हम जानते ही हैं, ये क्रिकेटर हुआ करते हैं, पहले बीजेपी में थे, उन्हीं के टिकट पर जीत के आए, सांसद बन गए, लेकिन बाद में इनके अरुण जेटली से कहानी बिगड़ गई तो ये कांग्रेस में चले गए। पिछले काफ़ी समय से कांग्रेस में थे, हाल फिलहाल में जब अभी ममता बनर्जी दिल्ली आई तो इन्होंने टीएमसी का दामन थाम लिया। इन्होंने Amit Shah पर कटाक्ष किया, कहा है अरे पप्पू, आप जानते ही हैं ना ये लोग भाजपा वाले पप्पू किसको कहते हैं, राहुल गांधी को। लेकिन कीर्ति आज़ाद ने टीएमसी में रहते हुए Amit Shah को कहा अरे पप्पू, आप लोग तो वो हो जो कपड़े देख के पहचान लेते हो, नागालैंड में कपड़े देख के अपने लोगों को नहीं पहचान पाए, उनको मरवा दिया, उनको मार डाला, इस तरीके की बातें उनके जरिए की गई हैं। इसके अलावा अगली प्रतिक्रिया देखें तो कांग्रेस ने चार सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल बना दिया है, ये वहां पे जाएगा, सात दिन के अंदर फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट सोनिया गांधी के सामने पेश करेगा, जिसमें पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव जितेंद्र सिंह हैं। इसके अलावा नागालैंड के कांग्रेस जो प्रदेश अध्यक्ष हैं अजय कुमार हैं, इसके अलावा सांसद गौरव गोगोई हैं और जो एक और सांसद हैं जिनका नाम है एंटनो एंटनी, वो भी साथ में जा रहे हैं और सात दिनों के भीतर ये लोग अपनी रिपोर्ट जो है कांग्रेस अध्यक्षा के सामने रखेंगे। इसके अलावा आपने देखा होगा टीएमसी ने भी अपना एक प्रतिनिधिमंडल वहां भेज दिया है। अब बात कर लेते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की बात करें तो कहा जा रहा है कि मीडिया रिपोर्ट पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने जो है स्वतः संज्ञान ले लिया है, सुओमोटो कॉग्निजेंस ले लिया है और केंद्र सरकार से और प्रदेश सरकार से यानी कि राज्य सरकार से इस पूरे मामले में रिपोर्ट तलब कर ली है। लेकिन रिपोर्ट तलब करने का जो टाइम दिया गया वो बड़ा काफ़ी दिलचस्प है, उसमें आपको गौर करना चाहिए। कहा गया है छः हफ्ते यानी कि डेढ़ महीने। आप सोचिए कि सरकार ने जो एसआईटी बनाई है वो एक महीने में अपनी रिपोर्ट देगी, यानी कि चार हफ्ते में अपनी रिपोर्ट देगी। और ये कब रिपोर्ट मांग रहे हैं, कब जवाब मांग रहे हैं? छः हफ्ते बाद। होना यह चाहिए था कि इन्हें कहना चाहिए कि 24 घंटे के भीतर इतनी बड़ी घटना हो गई है, हम इस मामले में जवाब चाहते हैं, वरना हम यहीं से मानवाधिकार आयोग की एक टीम भेजेंगे। क्योंकि ये वो मानवाधिकार आयोग है जो अभी कुछ दिन पहले देखा होगा बंगाल में अपनी एक टीम भेज रहा था और अपनी टीम के जरिए वहां पे फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार कराई, वो हाईकोर्ट में दाखिल कराई, हाईकोर्ट ने उसका आधार पे सीबीआई जांच का आदेश दे दिया। लेकिन यहाँ क्या कह रहा है, छह हफ्ते बाद इतना बड़ा मामला हो गया और इतने बड़े मामले में ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जिसके जस्टिस आप जानते हैं अरुण मिश्रा बनाए गए हैं, वही जो नरेंद्र मोदी को बता रहे थे कि उनके जैसा कोई लीडर नहीं है, रिटायर होने से पहले ही सुप्रीम कोर्ट के जज हैं वो, और बाद में रिटायर होते ही उनको यहाँ पे चिपका दिया गया, बैठा दिया गया चेयरमैन बनाकर। वो कह रहे हैं छह हफ्ते में अपना जवाब दाखिल करिए। इसी के चलते लोग सवाल उठा रहे हैं। इसके अलावा अगला अपडेट आ रहा है सेना से जुड़ा हुआ। सेना ने इस पूरे मामले में कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का आदेश दिया था। अब खबर आ रही है वो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी जो होगी वो कोई मेजर जनरल करेगा, किसी एक मेजर जनरल को उसका हेड बना देंगे। कौन होगा वो मेजर जनरल, इस बारे में कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है। लेकिन ये मामला लगातार बिगड़ता जा रहा है। ये अलग बात है कि मीडिया इस मामले से ध्यान हटाने के लिए नरेंद्र मोदी के लंबे लंबे लाइव भाषण आपके सामने चला रहा है, कभी आदित्यनाथ योगी के भाषण चला रहा है। पर सोचिएगा कि जितना वक्त सत्ता में बैठे नरेंद्र मोदी को या आदित्यनाथ योगी या तमाम भाजपा के नेताओं को दिया जाता है, क्या विपक्ष के नेताओं की जब रैलियां होती हैं उनको भी इतना ही समय दिया जाता है? तभी मानिएगा कि आपका जो मीडिया है वो निष्पक्ष है, वरना ये तो सरकार का भोंपू है। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।